हाँ विद्यार्थियों नमस्कार। और Pariksha Manthan Official YouTube channel में आप सबका स्वागत है। आज हम नए टॉपिक के साथ उपस्थित हैं और आज का टॉपिक है हड़प्पा सभ्यता। परीक्षा की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है और प्रायः इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाते हैं। अब हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत चूँकि एक बड़ा टॉपिक है और किन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, पहले तो मैं उन चीज़ों को आपको बताता हूँ। सबसे पहले अगर आप देखें तो हड़प्पा सभ्यता को अनेक नामों से जाना जाता है और अनेक नाम है तो फिर एक प्रश्न आता है कि इन नामों में सबसे उपयुक्त नाम क्या है, वो आपको जानने की ज़रूरत है। तो इसलिए हमने सबसे पहले आपको नामकरण की बात करेंगे। उसके बाद अगर देखा जाए तो फिर हम आपको सिंधु सभ्यता के क्षेत्र विस्तार की जानकारी देंगे कि वास्तव में इस सभ्यता का विस्तार कहाँ-कहाँ हुआ, उसकी जानकारी इसके अंतर्गत देंगे। इसके बाद फिर आप देखेंगे कि हम आपको इस सभ्यता का काल निर्धारण बताएंगे कि ये समय, इस सभ्यता का समय क्या था, वो आपको हम इसके अंतर्गत बताएंगे। सभ्यता के निर्माता कौन थे ये बताएंगे और फिर इसका नगर नियोजन, टाउन प्लानिंग क्या थी वो आपको बताएंगे। इसके बाद फिर आप देखेंगे कि सिंधु सभ्यता के या हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख नगर और यहाँ से प्राप्त वस्तुएं, इनके बारे में चर्चा करेंगे। और फिर इन्हीं आधार पर हड़प्पा सभ्यता का सामाजिक स्वरूप क्या था इसके बारे में, अंत्येष्टि परंपरा के बारे में, धार्मिक जीवन के बारे में, आर्थिक जीवन, कला और लिपि और अंत में पतन के संदर्भ में ये संक्षिप्त रूप में आपको जानने की आवश्यकता है। तो चूंकि टॉपिक बड़ा है तो इस टॉपिक को आप, इस टॉपिक के अंतर्गत आप क्या-क्या जानेंगे, अगर ये पहले से आपको पता है तो आपको टॉपिक समझने में बहुत आसान होगा। तो अब चलिए हम शुरू करते हैं हड़प्पा सभ्यता के संदर्भ में। सबसे पहले आपको हम हड़प्पा सभ्यता के नामकरण के संदर्भ में चर्चा करेंगे और ये चर्चा का विषय इसलिए बनता है क्योंकि इस सभ्यता को अनेक नामों से जाना जाता है। आपको पता है कि इस सभ्यता को सबसे पहले सिंधु घाटी की सभ्यता नाम दिया गया, क्योंकि प्रारंभिक स्थल सिंधु या उसकी सहायक नदियों के किनारे पाए गए थे और इसीलिए इस सभ्यता को सर्वप्रथम ये नाम दिया गया सिंधु घाटी की सभ्यता। कालांतर में इसी आधार पर इसे सिंधु सभ्यता और सैंधव सभ्यता के नाम से भी संबोधित किया जाने लगा। अब देखिए, इसे सिंधु सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है, सैंधव सभ्यता के नाम से जाना जाता है। आगे चल करके अगर आप देखें तो इस सभ्यता के बड़ी संख्या में स्थल, अ, सरस्वती नदी से प्राप्त होते हैं, तो इसे, अ, सरस्वती घाटी की सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। एक नाम ये भी पड़ गया। और फिर इसे हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अब प्रारंभिक अगर ये सारे नाम को देख लें, सिंधु घाटी की सभ्यता, सिंधु सभ्यता, सैंधव सभ्यता, सरस्वती घाटी की सभ्यता, ये सारे नाम अगर देखा जाए तो एक भौगोलिक क्षेत्र की तरफ इशारा करते हैं, यानी ऐसी सभ्यता जो किसी एक ही भौगोलिक क्षेत्र में फैली हो। लेकिन जहां तक बात हड़प्पा सभ्यता की है तो हड़प्पा सभ्यता का विस्तार किसी एक भौगोलिक क्षेत्र में नहीं हुआ, बल्कि अनेक भौगोलिक क्षेत्रों में फैली ये सभ्यता थी। और फिर ये प्रश्न आया कि ये नाम उपयुक्त हुआ, अनुपयुक्त है, तो फिर उपयुक्त नाम क्या होगा? तो ऐसे में विद्वानों ने ये विचार किया कि चूंकि इस सभ्यता का प्रथम खोजा गया स्थल का नाम हड़प्पा है, तो इसका नाम उसी के नाम पर कर दिया जाए। प्रथम खोजे गए स्थल के नाम पर इसका नाम हड़प्पा सभ्यता रख दिया गया। और इससे किसी भौगोलिक क्षेत्र की तरफ इशारा नहीं होता और इतिहास की परंपरा का पालन भी होता है। और इसलिए इन सारे नामों में सर्वाधिक उपयुक्त नाम हड़प्पा सभ्यता है। अगर प्रश्न ये आता है कि उपरोक्त नामों में सबसे उपयुक्त नाम क्या है तो आप उत्तर देंगे हड़प्पा सभ्यता। हमने रीजन भी बताया कि भाई ये क्यों अनुपयुक्त है और ये क्यों उपयुक्त है, ठीक है। तो ये हमने नामकरण के संदर्भ में आपको चर्चा की। अब आगे हम बढ़ते हैं क्षेत्र विस्तार। देखिए, हड़प्पा सभ्यता के बारे में अगर आप देखें तो हड़प्पा सभ्यता भारतीय उपमहाद्वीप में अगर देखें तो भारतीय उपमहाद्वीप में इसका विस्तार भारत, पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान इन तीन देशों में हुआ। यानी हड़प्पा सभ्यता का विस्तार कुल कितने देशों में हुआ? तो भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ठीक है। अब प्रश्न कभी आता है कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार किस देश में नहीं मिलता, तो आपको इन तीन देशों को याद रखना। इन तीन के अतिरिक्त जो चौथा विकल्प आता है तो निश्चित रूप से वहीं से हड़प्पा सभ्यता के प्रमाण नहीं मिलेगा। अब इन तीनों देशों में हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक स्थल अगर देखा जाए तो भारत से प्राप्त होते हैं। तो सबसे ज़्यादा स्थल कहाँ से मिले हैं? भारत से, उसके बाद पाकिस्तान से, और सबसे कम स्थल जो है अफगानिस्तान से प्राप्त होते हैं। तो सबसे पहले हम क्षेत्र विस्तार कहाँ कहाँ हुआ इसको बताने से पहले हड़प्पा सभ्यता का सीमा निर्धारण देख लेते हैं। सीमा का निर्धारण यानी हड़प्पा सभ्यता कहाँ से लेकर कहाँ तक फैली थी, हाँ, ये आपको जानना है कि अब अगर आप इसका देखें तो ये आपका पश्चिम हो गया और ये पश्चिमी सीमा का स्थल है और ये स्थल है आपका सुतका गेंडोर। वास्तव में सुतका गेंडोर पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है, ये ध्यान में रखें। तो ये सिंध सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता की पश्चिमी सीमा है, यानी इस स्थल से और पश्चिम में अभी तक कोई स्थल नहीं प्राप्त होते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। अब यही चीज़ अगर आप देखें पूरब में, तो ये पूरब में सभ्यता का विस्तार कहाँ तक होता है ये अगर देखें तो ये पूरब में यहाँ आ गए हम, और पूरब में ये जो पॉइंट है, ये जो स्थल है, ये है आलमगीरपुर, उत्तर प्रदेश में है, भारत के उत्तर प्रदेश में। तो पूरब में इसकी सीमा का स्थल क्या है? आलमगीर, यानी अभी आलमगीरपुर से जो मेरठ जिले में स्थित है, इससे पूरब अभी तक कोई और स्थल नहीं प्राप्त हुए हैं। ठीक है, तो ये अब पश्चिम से पूरब ये अगर आप देखें इस इधर, तो ये दूरी लगभग 1600 किलोमीटर की दूरी है, यानी सुतका गेंडोर से आलमगीरपुर की दूरी 1600 किलोमीटर है, तो 1600 किलोमीटर लंबे क्षेत्र में इस सभ्यता का विस्तार हुआ। अब हम चलते हैं कि उत्तर की तरफ, और उत्तर की तरफ अगर देखें तो ये एक पॉइंट है मांडा, और मांडा स्थित है जम्मू कश्मीर में, स्पेशली जम्मू जिले में। ठीक है, तो ये अब ये उत्तरी सीमा है, यानी मांडा से अभी और उत्तर में इस सभ्यता के कोई स्थल नहीं पाए पाए गए। अब दक्षिण में अगर देखा जाए तो दक्षिण में इसकी सीमा दाइमाबाद है, ये दक्षिण की सीमा है। ठीक है, तो मांडा से लेकर के दाइमाबाद तक, और इधर अगर हम इसकी दूरी देखें तो ये लगभग 1400 किलोमीटर लंबाई है, यानी उत्तर से लेकर के दक्षिण की तरफ 1400 किलोमीटर लंबे क्षेत्र में इस सभ्यता का विस्तार हुआ है। तो ये अब चार सीमाएं हो गई। पश्चिमी सीमा सुतका गेंडोर, बिल्कुल याद रखिए, आत्मसात कर लीजिए। पूर्वी सीमा आलमगीरपुर, इसको ध्यान में रखिए। उत्तरी सीमा मांडा और दक्षिणी सीमा दाइमाबाद है। ठीक है, इनको आपको याद रखना है, किस देश में है, किस प्रांत में है, ये ध्यान में रखना है। दूसरी चीज़ अगर देखा जाए तो ये पूरी सभ्यता लगभग लगभग 16 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैली हुई सभ्यता है। एक तो ये चीज़। दूसरी चीज़ अगर देखा जाए तो ये तो हमने चूंकि चौहद्दी बताई तो चार सीमाएं बताई, लेकिन अगर इसका विस्तार का आकार देखें तो विस्तार का आकार इसका यह है कि इसको ऐसे कर लें और ये ये त्रिभुजाकार है, ठीक है, ऐसे तो त्रिभुज के आकार में इस सभ्यता का विस्तार हुआ है। कभी प्रश्न आ जाए कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार आयताकार, वर्गाकार, त्रिभुजाकार, जो आकार पूछ ले तो आपको बताना है कि ये त्रिभुजाकार में हुआ है। और इस सभ्यता के पास लगभग 1300 किलोमीटर लंबा समुद्र तट भी है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये सिंधु सभ्यता की सीमाएं हैं और इनको आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। इनसे प्रश्न आता है तो हड़प्पा सभ्यता की सीमाओं से आप परिचित हो गए। अब जहां तक बात क्षेत्र विस्तार की है तो चूंकि इस सभ्यता का विस्तार भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान तीन देशों में हुआ। अब सबसे पहले अगर हम भारत के महत्वपूर्ण स्थलों को देखते हैं तो भारत में अगर देखा जाए तो सिंधु सभ्यता का विस्तार कुल सात प्रांतों में मिलता है। यानी हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता भारत के कुल कितने प्रांतों में इसके प्रमाण मिलते हैं, तो उत्तर होगा सात प्रांत। अब वो सात प्रांत कौन है, किस प्रांत से कौन सा महत्वपूर्ण स्थल, उसकी क्या भौगोलिक स्थिति है, इसकी चर्चा हम करते हैं। सबसे पहले हम भारत में Punjab प्रांत को अगर लेते हैं तो भारत के Punjab प्रांत का सबसे महत्वपूर्ण स्थल रोपड़ है। तो Punjab का सबसे महत्वपूर्ण स्थल क्या है, वो रोपड़ है। अब रोपड़ को अगर देखा जाए तो शिवालिक की पहाड़ी में, शिवालिक रेंज में है और यहाँ ये सतलज नदी के तट पर स्थित है। आप महत्वपूर्ण स्थलों के नदियों, मतलब कौन सा महत्वपूर्ण स्थल किस नदी के किनारे है, इसे जरूर याद रखिएगा। आप पेपर देखिए, सर्वाधिक प्रश्न हड़प्पा सभ्यता में स्थलों की भौगोलिक स्थिति से पूछे जाते हैं और विशेष रूप से कौन सा स्थल किस नदी के किनारे है, इसलिए आपको वो ध्यान में रखना पड़ेगा। तो रोपड़ जो है सतलज नदी के तट पर स्थित है। अब खोजकर्ता, उत्खननकर्ता, ऐसा नहीं कि प्रश्न नहीं आते, लेकिन ऐसे प्रश्न बहुत कम आते हैं, ठीक है। और 1950 में इस स्थल की खोज बीबी लाल यानी ब्रजबासी लाल ने की थी और फिर उन्नीस सौ तिरपन से छप्पन के बीच में यज्ञदत्त शर्मा ने इसका उत्खनन कराया था। तो ये रोपड़, अब रोपड़ की एक महत्वपूर्ण बात यह है कि ये भारत का पहला ऐसा पुरास्थल है जहां स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सर्वप्रथम उत्खनन का कार्य हुआ था। इस दृष्टि से आप देखेंगे कि रोपड़ अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। बाकी Punjab में बाड़ा, संघोल, ये सब स्थल हैं जो बहुत चर्चित नहीं है। आपको केवल इतना ध्यान में रखना है कि बाड़ा, संघोल ये सब Punjab में स्थित हैं। अब दूसरा प्रांत अगर भारत में देखा जाए तो वो हरियाणा है, जहाँ से सिंधु सभ्यता के स्थल पाए गए हैं, Punjab, हरियाणा। अब हरियाणा का सबसे महत्वपूर्ण स्थल अगर देखें तो बनावली, यह हरियाणा का सबसे महत्वपूर्ण स्थल है। यह हिसार जिले में प्राचीन सरस्वती नदी के किनारे स्थित है।
तो बनावली की स्थिति कहाँ है? प्राचीन सरस्वती नदी के किनारे। यद्यपि ये नदी सूख गई है लेकिन पेपर में जरूर बहती रहती है, पेपर में तो पूछा ही जाएगा, आपको याद रखना है, ठीक है। और उन्नीस सौ तिहत्तर में रविंद्र सिंह बिष्ट के नेतृत्व में खोज और उत्खनन का कार्य हुआ। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि बनावली से पूर्व सैंधव संस्कृति के भी प्रमाण मिलते हैं। ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। सिंधु सभ्यता के वो कौन-कौन से स्थल हैं जहाँ से पूर्व सैंधव संस्कृति के भी प्रमाण मिलते हैं, तो आपको बनावली उनमें से एक है। इसके अतिरिक्त हरियाणा के एक और स्थल जिसको आप ध्यान में रख सकते हैं वो है राखीगढ़ी। और राखीगढ़ी के बारे में आपको बताएं कि ये जो है सरस्वती घाटी का ही स्थल है और इसकी विशेषता यह है कि ये भारत का, भारत में हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा पूरा स्थल है। सबसे पूरे सिंधु सभ्यता का नहीं, ये ध्यान में रखिएगा, भारत में हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा पूरा स्थल कौन है? राखीगढ़ी है, ठीक है। इस चीज को ध्यान में रखना। अगर हम ओवरऑल पूरे हड़प्पा सभ्यता को देखेंगे तो ये सबसे बड़ा पूरा स्थल नहीं है, तो वो फिर पाकिस्तान का गनवेरी वाला होगा, लेकिन भारत में सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा पूरा स्थल वो राखीगढ़ी होगा। तो ये दो स्थल तो बहुत चर्चित स्थल हैं। बाकी आप देखेंगे कि हरियाणा के अन्य स्थल में भी जैसे आपको मिताथल है और कुड़ाल है, भगवानपुरा है, ये तमाम स्थल हैं जो हरियाणा में स्थित हैं, इनको भी ध्यान में रखिए, लेकिन इनके बारे में अन्य बहुत विशेष जानकारी रखने की आवश्यकता नहीं है। तो ये हमने Punjab और हरियाणा के स्थलों की भौगोलिक स्थिति से परिचित कराया। अब हम आगे बढ़ते हैं और भारत के एक अन्य प्रांत राजस्थान को देखते हैं। अब राजस्थान में हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे प्रमुख स्थल है वो है कालीबंगा। तो कालीबंगा जो है राजस्थान का सबसे चर्चित स्थल है और ये गंगानगर जिले में प्राचीन घग्गर नदी के किनारे स्थित है। अब ये भी नदी सूख गई है, लेकिन आपको याद रखना है कि पेपर में तो आएगा ही। तो ये प्राचीन घग्गर नदी के तट पर स्थित स्थल और उन्नीस सौ तिरपन में बीबी लाल, उन्नीस सौ तिरपन में अमलानंद घोष ने इस स्थल की खोज की थी, लेकिन बाद में उन्नीस सौ इकसठ में बीबी लाल और बी के थापर ने इसका उत्खनन कराया, ठीक है। क्योंकि ये महत्वपूर्ण स्थल है इसलिए खोजकर्ता उत्खननकर्ता की हम चर्चा कर देते हैं, क्योंकि अगर कभी पूछा जाएगा तो महत्वपूर्ण स्थलों से, वो अन्यथा आप इन पे अनावश्यक मेहनत मत कीजिए, ठीक है। दूसरी चीज़ यह है कि कालीबंगा से भी पूर्व सैंधव संस्कृति के प्रमाण प्राप्त होते हैं, पूर्व हड़प्पा संस्कृति के प्रमाण मिलते हैं। तो ये भी एक ऐसा स्थल है जहां सिंधु सभ्यता के नीचे पूर्व सैंधव संस्कृति के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। तो ये राजस्थान का सबसे चर्चित स्थल है। अब एक और प्रांत के बारे में देखते हैं और वो प्रांत है गुजरात। महत्वपूर्ण बात यह है कि गुजरात से सर्वाधिक स्थल प्राप्त हुए हैं। तो वो कौन सा प्रांत है जहां से सर्वाधिक स्थल प्राप्त हुए, तो वो क्या है? वो गुजरात है। तो ये एक महत्वपूर्ण आपके लिए पॉइंट होगा कि किसी एक प्रांत में सर्वाधिक स्थल किस कहाँ से मिलते हैं, तो वो गुजरात। अब जहाँ तक बात गुजरात की है तो गुजरात का पहला चर्चित स्थल लोथल है, बहुत चर्चित स्थल है लोथल, महत्वपूर्ण है, कितनी बार परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है ये। अब लोथल की स्थिति अगर आप देखें तो ये अहमदाबाद जिले में स्थित खंभात की खाड़ी में है और बिल्कुल समुद्र तट का स्थल है और वास्तविक स्थिति इसकी भोगवा नदी के किनारे है। तो खंभात की खाड़ी में भोगवा नदी के किनारे ये स्थल है, समुद्र तटीय स्थल है, हड़प्पा कालीन बंदरगाह भी रहा है ये, इससे प्रमाण मिलते हैं। और फिर उन्नीस सौ चौवन में एस आर राव ने इसकी खोज और उत्खनन का कार्य कराया था। तो एक बहुत महत्वपूर्ण स्थल लोथल। गुजरात का दूसरा जो चर्चित स्थल है वो है धौलावीरा। धौलावीरा वास्तव में धौलावीरा कच्छ जिले में, कच्छ की खाड़ी में स्थित है। जैसे लोथल अगर खंभात की खाड़ी में है तो धौलावीरा कहाँ है? कच्छ की खाड़ी में स्थित है। और यह स्थल मानहर और मानसर ये दो नदियों के किनारे स्थित है। उन्नीस सौ सड़सठ में जेपी जोशी ने इस स्थल की खोज की थी, ठीक है, और बाद में उन्नीस सौ नब्बे से छियानवे तक आर एस बिष्ट ने इसका उत्खनन कराया था। आर एस बिष्ट इन्होंने उत्खनन कराया और बहुत चर्चित स्थल है। आगे हम इसके बारे में चर्चा करेंगे, प्रमुख स्थल और वहाँ से प्राप्त वस्तुओं में इनकी चर्चा करेंगे।
तो राजस्थान में सबसे चर्चित तो आपको लोथल और धौलावीरा है, बाकी हमने पहले बताया कि सर्वाधिक स्थल यहीं से प्राप्त हुए हैं। अन्य स्थलों में आप देखेंगे कि रंगपुर, रोजदी, कुंतासी, खरवी, भगतराव, देसलपुर, सुरकोटडा आदि, ये सभी गुजरात में स्थित हैं। लेकिन आपको विशेष रूप से इन पे फोकस करना है, इनको इनके संदर्भ में तो केवल इतना जानता जानना है कि ये सारे स्थल गुजरात में स्थित हैं। ठीक है, तो ये गुजरात के महत्वपूर्ण स्थलों के बारे में हमने चर्चा की। अब पांचवा प्रांत देखते हैं जहां से हड़प्पा सभ्यता के प्रमाण मिले, और वो पांचवा प्रांत है महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र से भी इस सभ्यता के प्रमाण मिले। महाराष्ट्र का जो चर्चित स्थल है वो है दाइमाबाद। दाइमाबाद महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले में स्थित है और ये गोदावरी घाटी का स्थल है। तो गोदावरी घाटी में स्थित दाइमाबाद है और उन्नीस सौ छियासी में इस स्थल की खोज उत्खनन का कार्य हुआ और आपको पता है कि ये सिंधु सभ्यता का दक्षिणी सीमा का भी स्थल है। तो एकमात्र स्थल महाराष्ट्र का दाइमाबाद है, इससे आप परिचित हुए। अब भारत का वो छठा प्रांत अगर देखें जहां से इस सभ्यता के प्रमाण मिले हैं तो वो प्रांत है उत्तर प्रदेश। अब उत्तर प्रदेश के स्थलों में जो सबसे चर्चित स्थल है वो तो है आलमगीरपुर। आपको पता है, अभी हमने बताया कि ये हड़प्पा सभ्यता की पूर्वी सीमा भी है। आलमगीरपुर मेरठ में यमुना की एक सहायक नदी है हिंडन। वास्तव में ये कहाँ स्थित है? हिंडन नदी के किनारे। और उत्तर प्रदेश का है, इसलिए इसकी खोज और उत्खनन भी याद रखिए। उन्नीस सौ अट्ठावन में भारत सेवक समाज द्वारा इस स्थल की खोज हुई थी और फिर इसी वर्ष यज्ञदत्त शर्मा ने इसका उत्खनन कराया था। तो ये आलमगीरपुर सबसे चर्चित स्थल है उत्तर प्रदेश का, इसे ध्यान में रखना है। यद्यपि उत्तर प्रदेश से और कई स्थल पाए गए हैं और लेकिन उनकी विशेष महत्ता नहीं, उनको केवल आपको ये ध्यान में रखना है कि ये उत्तर प्रदेश से संबंधित है। अब उत्तर प्रदेश के अन्य स्थलों में अगर देखा जाए तो अम्बाखेड़ी ये है, बड़गांव, हुलास और सनौली, ये भी चारों स्थल उत्तर प्रदेश में ही हैं। इनमें अगर ये पहले तीन स्थल देखें तो सहारनपुर जिले में स्थित हैं और ये यमुना की सहायक नदी मस्करा के तट पर स्थित है। सनौली बागपत जिले में स्थित है, हिंडन नदी के किनारे है। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का चर्चित स्थल तो एक ही है, उसी को ध्यान में रखना, लेकिन इन्हें भी इस रूप में ध्यान में रखना है कि ये उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। क्योंकि UPPCS का मामला रहता है तो यूपी के स्थलों को विशेष रूप से आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि वहां से प्रश्न अवश्य बना दिए जाते हैं। अब अगर भारत का अंतिम प्रांत सातवां, जहां से हड़प्पा सभ्यता के स्थल पाए गए हैं, वो अगर देखा जाए तो जम्मू कश्मीर है। और जम्मू कश्मीर का सबसे महत्वपूर्ण स्थल कौन सा है? वो है मांडा। मांडा की स्थिति अगर देखा जाए तो ये जम्मू जिले में है, चिनाब नदी के किनारे स्थित है और 1982 में जेपी जोशी और मधुबाला के देखरेख में यहाँ का उत्खनन हुआ है। तो और इसकी एक और महत्ता है कि ये उत्तरी सीमा का स्थल है। अगर आप पेपर देखें तो कई बार पूछा गया प्रश्न है और सबसे ज़्यादा बार ये पूछा गया कि मांडा किस नदी के किनारे स्थित है। याद रखना है, चिनाब नदी के किनारे स्थित है। तो देखिए, ये हमने आपके, आपको भारत में हड़प्पा सभ्यता के कौन से स्थल किस प्रांत में हैं, हाँ, अगर वो महत्वपूर्ण है तो किस जिले में है, किस नदी के किनारे हैं, अगर और बहुत महत्वपूर्ण है तो उसका उत्खनन खोजकर्ता कौन है, ये सब चर्चा हमने की। और ये सारी चीज़ों की चर्चा इम्तहान को ध्यान में रखते हुए कि कौन सा स्थल कितना महत्वपूर्ण है उसके हिसाब से उसकी जानकारी बढ़ा दी जाती है। ठीक है, तो भारत से कौन-कौन से स्थल किस प्रांत से प्राप्त हुए हैं वो आप जान गए। अब दूसरा देश जहां से इस सभ्यता के प्रमाण पाए गए वो है पाकिस्तान। अब पाकिस्तान में तीन प्रांतों से, पाकिस्तान के तीन प्रांतों से इस सभ्यता के स्थल पाए गए। सबसे पहले अगर हम देखते हैं तो Punjab, इसलिए Punjab भारत में भी है, पाकिस्तान में भी। भाई Punjab का पूर्वी हिस्सा भारत के अंतर्गत, पश्चिमी हिस्सा पाकिस्तान के पास। अब पाकिस्तान के Punjab में जो महत्वपूर्ण स्थल आप देखेंगे कि हड़प्पा, जिसके नाम पर इस सभ्यता का नाम ही पड़ा है। तो हड़प्पा कहाँ स्थित है? पाकिस्तान में। पाकिस्तान के किस प्रांत में? Punjab में। अब आगे हड़प्पा के बारे में अगर देखें तो वास्तव में हड़प्पा जो है ये Punjab प्रांत में मांटगोमरी जिला है, जिसे साहिवाल जिला भी कहते हैं, इसी जिले में स्थित है और ये रावी नदी के किनारे स्थित है। उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में दयाराम साहनी ने इस स्थल की खोज की थी और ये इस सभ्यता का प्रथम खोजा गया स्थल है। तो हड़प्पा सभ्यता का प्रथम खोजा गया स्थल कौन सा? हड़प्पा, और इसी के नाम पर इस सभ्यता का भी नामकरण किया गया है। नदी अवश्य याद रखिए कि ये किस नदी के किनारे स्थित है। पहला खोजा गया स्थल है, कब खोजा गया? उन्नीस सौ इक्कीस में। किसने खोजा? दयाराम साहनी। इसे भी याद रखना है आपको। तो Punjab का ये सबसे चर्चित स्थल है। पाकिस्तान के Punjab का दूसरा चर्चित स्थल गनवेरी वाला ये है। अब गनवेरी वाला Punjab के बहावलपुर जिले में स्थित है और ये सरस्वती की एक सहायक नदी है, हकरा नदी। तो हकरा नदी के किनारे है। बाकी कोई विशेषता तो नहीं है, एक विशेषता जरूर है जिसे आपको हर हाल में याद रखना पड़ेगा। ये हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा पूरा स्थल है, यानी क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर देखा जाए तो ये सबसे बड़े क्षेत्र में फैला हुआ स्थल है गनवेरी वाला। तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा पूरा स्थल प्रश्न आता है तो गनवेरी वाला, और भारत में हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा पूरा स्थल अगर पूछा जाता है तो राखीगढ़ी। ठीक है, दोनों को बिल्कुल अंतर रखिएगा, दोनों से प्रश्न बन सकते हैं। तो ये पाकिस्तान के Punjab के दो महत्वपूर्ण स्थल हैं जिनको हमने चर्चा की। अब पाकिस्तान का दूसरा प्रांत जहां से इस सभ्यता के प्रमाण पाए गए वो है सिंध प्रांत। तो सिंध प्रांत से कई महत्वपूर्ण स्थल इस सभ्यता के पाए गए। अब सिंध प्रांत का सबसे चर्चित स्थल मोहनजोदड़ो, सिंधी भाषा का शब्द जिसका अर्थ है मृतकों का टीला, मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ है। अब मोहनजोदड़ो को अगर देखा जाए तो ये सिंध प्रांत में लरकाना जिले में सिंधु नदी के किनारे स्थित है। तो मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? सिंधु नदी। 1922 ईस्वी में आर डी बनर्जी यानी राखल दास बनर्जी ने इस स्थल की खोज की थी और फिर आगे मार्शल के नेतृत्व में, जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक भी थे इस समय, इस सभ्यता के खोज के समय, तो इन्हीं की देखरेख में इस स्थल का उत्खनन हुआ और इस सभ्यता का बहुत चर्चित स्थल है। यहाँ से प्राप्त वस्तुओं से सिंधु सभ्यता के इतिहास निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका भी है। अब दूसरा महत्वपूर्ण स्थल अगर देखा जाए सिंध प्रांत का तो वो चन्हूदड़ो है। ये तो चन्हूदड़ो ये नवाब शाह जिले में स्थित है और ये भी सिंधु नदी के किनारे स्थित है। 1931 में एन जी मजुमदार ने इस स्थल की खोज की थी और 1934 में मैके के ने देखरेख में इसका उत्खनन हुआ। तो 1931 में एन जी मजुमदार ने खोजा, 1934 में मैके ने यहाँ उत्खनन कराया। चन्हूदड़ो में सिंधु सभ्यता के पतन के बाद एक सभ्यता का विकास हुआ और वो सभ्यता थी झूकर एवं झांगर संस्कृति। तो अगर प्रश्न आता है कि सिंधु सभ्यता का वो कौन सा स्थल है जहाँ से झूकर एवं झांगर संस्कृति के प्रमाण मिले हैं, तो वो उत्तर होगा चन्हूदड़ो। तो देखिए सिंध प्रांत के सबसे चर्चित स्थल तो ये दो हैं, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, लेकिन इनके अतिरिक्त भी कई स्थल यहाँ से प्राप्त हुए, जैसे आमरी, ये भी सिंध में है, कोटदीज ये भी सिंध में है, अली मुराद ये भी सिंध में है, अल्लाह दीनो ये भी सिंध में है। तो इन स्थलों को बस इतना ध्यान में रखना है कि ये सारे सिंध प्रांत में स्थित हैं और विशेष रूप से नज़र रखनी है मोहनजोदड़ो और चन्हूदड़ो पर। तो ये सिंध प्रांत के मुख्य स्थल थे। अब हम पाकिस्तान का तीसरा प्रांत जहां से इस सभ्यता के प्रमाण मिलते हैं और वो स्थल है बलूचिस्तान। बलूचिस्तान का सबसे चर्चित स्थल है सुतका गेंडोर।
ये, यह हड़प्पा सभ्यता के पश्चिमी सीमा का भी स्थल है, आप देख चुके हैं सीमा निर्धारण में, ठीक है। तो सुतका गेंडोर बलूचिस्तान का सबसे चर्चित स्थल ध्यान में रखना है। ये मकरान समुद्र तट पर स्थित है, दास्क नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। मुख्यतः यही तथ्य आपको ध्यान में रखना है। और 1927 में आर एल स्टाइन ने इसकी खोज की थी और बाद में उन्नीस सौ बासठ में जॉर्ज डेस के नेतृत्व में इसका उत्खनन हुआ था, ठीक है। तो सुतका गेंडोर महत्वपूर्ण स्थल है, समुद्र तटीय स्थल है, उस समय का एक बंदरगाह भी था और इसकी भौगोलिक स्थिति को आपको जानना आवश्यक है। दूसरा सोतका को है, ये भी मकरान तट पर ही स्थित है। तो सोतका को भी मकरान तट पर स्थित है। यह सादी कौर नदी के किनारे स्थित है और उन्नीस सौ बासठ में जॉर्ज डेल्स ने इसकी खोज और उत्खनन का कार्य कराया था। तो देखिए, सुतका गेंड और सोतका को दोनों समुद्र तटीय स्थल हैं बलूचिस्तान के, बंदरगाह रहे उस युग में। ये दो तो चर्चित स्थल हैं। बाकी अगर देखा जाए बलूचिस्तान में डाबरकोट, बालाकोट, मेहरगढ़, ये सारे अन्य स्थल हैं जो बलूचिस्तान में स्थित हैं। हाँ, तो इनकी स्थिति कहाँ है? बलूचिस्तान में है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये पाकिस्तान के तीनों प्रांतों के महत्वपूर्ण स्थल और उनकी भौगोलिक स्थिति से हमने आपको परिचित कराया। अब जहां तक बात तीसरा देश, वो है अफगानिस्तान। सिंधु सभ्यता के प्रमाण आप देखेंगे कि अफगानिस्तान से भी प्राप्त हुए हैं। यद्यपि यहाँ से कोई चर्चित स्थल, महत्वपूर्ण स्थल नहीं मिल पाए, साधारण स्थल ही मिले हैं। अफगानिस्तान का पहला महत्वपूर्ण स्थल है मुंडीगाक। तो मुंडीगाक कहाँ स्थित है? अफगानिस्तान में। दूसरा स्थल है सोरतुगुई। तो ये दो स्थल हैं जिनकी स्थिति अफगानिस्तान में है। तो विद्यार्थियों, आप समझ सके कि ये सभ्यता किन देशों में, किस देश के किस प्रांत में और किस प्रांत में कौन-कौन से स्थल हैं और उन स्थलों की क्या-क्या भौगोलिक स्थिति है, इन सब से आपका परिचय हुआ। और ये बहुत, आपको बता दें, इम्तहान के नज़रिए से बहुत कम चीज़ें हैं और बहुत कम चीज़ों को अगर तैयार कर लेते हैं तो सर्वाधिक संभावना यहाँ से प्रश्न मिलने की है। तो कम परिश्रम से अधिक लाभ यहाँ से मिलने वाला है, इतना तैयार रख लीजिए, आपको काफ़ी कुछ इससे जान प्रश्न मिल जाएंगे।
तो ये हमने आपको क्षेत्र विस्तार के बारे में चर्चा की कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार किन देशों में, किन प्रांतों में, कहाँ कहाँ तक, कितने वर्ग किलोमीटर में, सारी जानकारी दी। इसको आप सुनिए, पॉइंट बनाइए, क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। अब इसके बाद हम आगे टॉपिक बढ़ते हैं। हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हम आपको काल निर्धारण के बारे में बताते हैं। वास्तव में हड़प्पा सभ्यता का समय क्या था, किस समय यह सभ्यता विकसित हुई थी। अब जब हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई उस समय अगर देखा जाए तो बहुत विकसित तकनीक नहीं थी जो समय का निर्धारण कर सके, इसलिए बहुत लंबे समय तक विद्वान अलग-अलग समय निर्धारित करते रहे। तो अलग-अलग विद्वानों का अलग-अलग विचार आपको देखने को मिलता है। लेकिन आप देखेंगे कि प्राचीन संस्कृतियों का समय निर्धारित करने के लिए वर्तमान में जो सबसे लोकप्रिय विधि है वो है रेडियो कार्बन 14 विधि, सी फोर्टीन संक्षेप में इसे बोलेंगे। अब इसके माध्यम से अगर देखा जाए तो प्राचीन संस्कृतियों का काफी हद तक अच्छी स्थिति में समय निर्धारित कर लिया जाता है। अब कार्बन 14 विधि की खोज उन्नीस सौ उनचास में एक अमेरिकी विद्वान प्रोफेसर डब्ल्यू एफ लिब्बी ने की थी। इन्होंने इस विधि की खोज की थी और फिर इस विधि से जो है कई प्राचीन संस्कृतियों का समय ज्ञात किया गया। हड़प्पा सभ्यता का समय भी इससे ज्ञात किया गया और सर्वप्रथम डीपी अग्रवाल नामक विद्वान ने कार्बन 14 के आधार पर हड़प्पा सभ्यता का जो समय निर्धारित किया वो लगभग 2300 से लेकर के 1750 ईसा पूर्व। तो ये सी फोर्टीन के आधार पर निर्धारित किया गया है। लेकिन विद्वानों का ये मानना है कि वास्तविक समय अगर देखा जाए तो हड़प्पा का था वो 2500 से लेकर के 1750 ईसा पूर्व तक। तो मुख्य समय ये माना जाता है। अगर कभी सी फोर्टीन के आधार पर आए तो इसे बताना है, और केवल पूछ लिया जाता है कि हड़प्पा सभ्यता का विकास कब हुआ तो उत्तर होगा 2500 से लेकर के 1750 ईसा पूर्व के बीच में इस सभ्यता का विकास हुआ था। तो ये समय आपको ध्यान में रखना है, दोनों हमने बता दिया, सी फोर्टीन के आधार पर और सामान्य भी। अब एक और प्रश्न, एक बिंदु आता है इसमें कि हड़प्पा सभ्यता एक विकसित सभ्यता थी, कांस्य युगीन सभ्यता थी, नगरीय सभ्यता थी, फिर इतनी विकसित सभ्यता के निर्माता कौन थे, इस पे चर्चा करते हैं। सभ्यता के निर्माता, ठीक है। अब देखिए, कोई सिंधु सभ्यता के लोग लेखन कला से परिचित थे, इनके लिपि के भी प्रमाण मिलते हैं। दुर्भाग्य से अभी तक वो लिपि पढ़ी नहीं गई, इसलिए कोई लिखित साक्ष्य के आधार पर इनके इतिहास का उद्घाटन नहीं हो पाया। तो सभ्यता के निर्माता कौन थे, इसके लिए भी हमें पुरातात्विक स्रोतों का ही सहारा लेना पड़ता है। इस, इस संदर्भ में आपको बता दें कि मोहनजोदड़ो से बड़ी संख्या में अस्त व्यस्त अवस्था में मानव कंकाल मिले हैं और उन मानव कंकालों में ग्यारह कंकालों का विशेष रूप से अध्ययन हो सका है, बाकी नष्ट हो गए, अस्त व्यस्त अवस्था में, टूटे हुए अवस्था में मिलते हैं। अब इन ग्यारह कंकालों का जो अध्ययन हुआ, इसमें से ये पता चला कि ये चार प्रजातियों के कंकाल थे। अब उनमें एक थे भूमध्यसागरी लोगों के कंकाल, इन्हीं को द्रविड़ कहा जाता है। तो भूमध्यसागरी या द्रविड़ प्रजाति के लोगों के कंकाल मिले हैं और छह कंकाल इनके प्राप्त हुए हैं। इसके बाद फिर आप देखेंगे कि आद्य ऑस्ट्रेलाइड, इस प्रजाति के लोगों के तीन कंकाल, तीसरे मंगोलाइड, इस प्रजाति का एक कंकाल, और चौथा अल्पाइन, इस प्रजाति का केवल एक कंकाल। तो ये ग्यारह कंकालों का अध्ययन हुआ और इस ग्यारह कंकाल के आधार पर हम कह सकते हैं कि हड़प्पा सभ्यता में कम से कम चार प्रजातियों के लोग जरूर रहे होंगे और इस सभ्यता के निर्माण में इन्हीं प्रजाति के लोगों की भूमिका रही होगी। अब इन फैक्ट, इन तथ्यों के आधार पर आपको दो विचार हम आपको निकाल के देते हैं। पहली चीज तो यह है कि इस सभ्यता के निर्माण में कोई एक प्रजाति की भूमिका नहीं रही, बल्कि इसमें यह कह सकते हैं कि यह एक मिश्रित सभ्यता थी। हाँ। मिली जुली प्रजाति के लोग रहते थे और सबका योगदान रहा। तो एक ये निकल के आता है विचार कि मिश्रित सभ्यता। और दूसरी चीज, चूंकि ग्यारह में से छह कंकाल भूमध्यसागरीय या द्रविड़ लोगों के मिलते हैं, तो दूसरा विचार ये आता है कि इस सभ्यता के निर्माण में भूमध्यसागरीय लोगों की या द्रविड़ लोगों की भूमिका सर्वाधिक रही होगी। हाँ, तो ये दूसरा पॉइंट।
अब ये कंकालों की संख्या नहीं याद रखनी है ना, इससे कभी प्रश्न आएंगे। हाँ, ये कौन-कौन सी प्रजातियां के प्रमाण मिले हैं, इन दो पॉइंट्स को जरूर याद रखिए कि सिंधु सभ्यता एक मिश्रित सभ्यता थी। और दूसरी चीज़ ये है कि इस सभ्यता के निर्माण में भूमध्य सागरीय प्रजाति के लोगों की सर्वाधिक भूमिका रही होगी। किस आधार पर? ग्यारह में से छह का, आधे से अधिक कंकाल उनके मिलते हैं, इस आधार पर कह सकते हैं कि इनकी भूमिका अधिक रही होगी। तो सभ्यता के निर्माता कौन थे, इनसे भी हमने आपको परिचित करा दिया है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हड़प्पा सभ्यता के नगर नियोजन के बारे में चर्चा करेंगे। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है नगर नियोजन यानी टाउन प्लानिंग, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी और भारतीय उपमहाद्वीप में सर्वप्रथम इसी सभ्यता में नगरीकरण हुआ, इसीलिए इसे प्रथम नगरीकरण की संज्ञा दी जाती है। कुछ विद्वान इसे प्रथम नगरीय क्रांति भी कहते हैं। अब हम देखते हैं नगर नियोजन के बारे में। सिंधु सभ्यता का नगर नियोजन बड़ा विशिष्ट था और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हड़प्पा सभ्यता का जो नगर नियोजन होता है, मिलता है, ये विश्व की प्राचीनतम सुनियोजित नगर व्यवस्था थी। ये आप यहाँ देख सकते हैं कि विश्व की प्राचीनतम सुनियोजित नगर व्यवस्था कहाँ देखने को मिलती है? हड़प्पा सभ्यता में। बाकी इससे पुरानी नगरीकरण तो देखने को मिल जाएगा, मेसोपोटामिया सभ्यता में के जो नगर है इससे प्राचीन मिलेंगे, लेकिन वहाँ के नगर एक योजनाबद्ध तरीके से नहीं बसाए गए हैं और सिंधु सभ्यता के नगर एक योजना के तहत बसाए गए हैं। ये महत्वपूर्ण बात है। अब इस नगर की मुख्य मुख्य विशेषताएं क्या हैं, सामान्य विशेषताएं पहले जान लेते हैं। पहली चीज अगर आप देखें तो जो भी नगर मिलते हैं प्रायः नगर दो खंडों में विभक्त, तो प्रायः नगर दो खंडों में विभक्त मिलता है। जैसे सपोज ये नगर है और इस नगर में इधर ये पूरब है और ये पश्चिम है, तो पश्चिम ये ऊंचाई पे बसा बसाया जाता था और इसे दुर्ग क्षेत्र या टीला कहा जाता था, और ये पूरब की तरफ निचला नगर था।
ये था। तो सामान्यतः पूरे नगर ये दो खंडों में बटे होते थे। जो दुर्ग क्षेत्र होता था ये विशिष्ट कार्यों के लिए, प्रशासनिक कार्यों के लिए होता था, जबकि यहाँ पर आम जनता निवास करती थी, आवासीय क्षेत्र होता था। तो इस तरह से अगर आप देखें तो प्रायः नगर दो खंडों में विभक्त मिलते हैं। ये नगर नियोजन की एक विशेषता है। यद्यप कुछ अपवाद भी मिलते हैं, वो अपवाद हम जब विभिन्न नगरों के बारे में बताएंगे तो उसमें चर्चा करेंगे। दूसरी चीज़ अगर देखा जाए तो इन नगरों में सड़कों का निर्माण भी बहुत विशिष्ट है। नगरों में सड़कों का निर्माण, अब विशिष्टता क्या है कि ये जो सड़कें नगरों में बनाई गई थी ये बिल्कुल सीधी बनाई जाती थी और एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, ये इसकी विशेषता है। और आप जानते हैं कि जब सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटेंगी तो पूरा नगर वर्गाकार या आयताकार खंडों में विभक्त हो जाएगा, यानी नगर अनेक ब्लॉक में विभक्त हो जाएगा। तो ये विशिष्टता आपको देखने को मिलती है। यद्यप सड़कें कच्ची ही होती थी, मिट्टी की बनाई जाती थी, लेकिन साफ सफाई की पूरी व्यवस्था होती थी। फिर सड़कों से गलियां निकाली जाती थीं नगरों में और गलियों के दोनों तरफ मकान बनाए जाते थे, ये भी विशेषता। यानी मकान का मुख्य दरवाजा सड़क की तरफ नहीं खुलेगा, बल्कि मुख्य दरवाजा गली की तरफ खुलता था। ये विशेषता जो है हड़प्पा सभ्यता के नगरों में देखने को मिलती है। तीसरी चीज अगर आप देखें मकान के बारे में, तो यद्यप हड़प्पा सभ्यता के नगरों में कई आकार प्रकार के मकान मिलते हैं, लेकिन सामान्यतः ज़्यादातर चार पांच कमरे वाले मकान मिलते हैं। और इन चार पांच कमरों के साथ अगर आप देखेंगे तो वास्तु के अन्य तत्व भी मिलेंगे। वास्तु के अन्य तत्व का मतलब मकान में बरामदा मिलेगा, स्नानागार मिलेगा, हाँ, रसोई घर मिलेगा, हाँ, कुएं मिलेंगे और कुछ बड़े घरों में तो शौचालय भी पाए गए हैं। तो ये व्यवस्था आप देखेंगे। और मकान एक मंजिला तो होते थे, लेकिन मकानों में सीढ़ियों के प्रमाण मिले, इससे पता चलता है कि मकान दो मंजिला तीन मंजिला भी होते थे। फिर आगे अगर हम बढ़ें तो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, ये सब जो स्थल हैं, यहाँ पर मकानों के निर्माण में ज़्यादातर पक्की ईंटों का निर्माण प्रयोग हुआ है। ठीक है, यहाँ पर व्यापक रूप से पक्की ईंटों से ही मकानों का निर्माण किया गया, लेकिन जो अन्य नगर हैं वहाँ ज़्यादातर कच्ची ईंटों का प्रयोग हुआ है, कुछ मात्रा में पक्की ईंटों का भी प्रयोग। उदाहरण के लिए नाली बनाना है, कुआं बनाना है, तालाब बनाना है, जहाँ भी जल भराव वाली स्थिति होती थी वहाँ पक्की ईंटों का प्रयोग होता था। अब ईंटों का आकार प्रकार अगर देखें तो 10 इंच लंबी, 5 इंच चौड़ी और 2.5 इंच मोटी होती थी। यानी ईंटों में अगर देखा जाए 4 2 1 का अनुपात, यह अनुपात भी पूछा जाता है, इसलिए आपको हम थोड़ा सा डायमेंशन इसका बताएं, वरना तो इतने फैक्चुअल नहीं पूछे जाते, लेकिन अनुपात पूछ लेते हैं। तो हड़प्पाकालीन सामान्यतः ईंटों में 4 2 1 का अनुपात होता था। अब ज़्यादातर दीवारों की जुड़ाई मिट्टी के गारे से की जाती थी और दीवारों की जो जुड़ाई होती थी उसकी जो तकनीक थी इंग्लिश बांड विधि से। ये एक दीवार निर्माण की तकनीक थी। जो दीवार बेस मकान बनाए जाते हैं वो आज भी इसी तकनीक से बनाए जाते हैं। अब हड़प्पा सभ्यता के नगर नियोजन की अगर हम सबसे महत्वपूर्ण विशेषता अगर देखते हैं तो वो है नगरों की जल निकासी व्यवस्था। ठीक है, ये ये सिंधु सभ्यता के नगर नियोजन की सबसे महत्वपूर्ण व्यवस्था है जल निकासी व्यवस्था। कहने का मतलब यह है कि हड़प्पा सभ्यता के नगरों से जितने उन्नत जल निकासी व्यवस्था देखने को मिलती है, विश्व के किसी भी प्राचीन सभ्यता में ऐसी उन्नत जल निकासी व्यवस्था देखने को नहीं मिलती है। आप सोचें कि एक घर है, घर से नाली निकलती है, गली की नाली मिलती है, गली की नाली एक सड़क के नाली में मिलती है, सड़क की नाली मुख्य नाली में जाके मिलती है और फिर पूरा नगर का पानी नगर से बाहर। यानी आप आज के संदर्भ में देखें तो सैंधववासी सीवर लाइन का प्रयोग करते थे। हाँ, बहुत गहरी नालियाँ, बीच बीच में उसमें गड्ढे, उनमें ढक्कन लगे होते थे, तो ये सीवर लाइन का प्रयोग उस काल में भी होता था। यानी इतने प्राचीन काल के लोग भी, यानी हड़प्पा सभ्यता के लोग भी सीवर लाइन का प्रयोग करते थे। तो इतनी अच्छी, इतनी उत्तम व्यवस्था हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत मिलती है और विश्व में अन्य किसी नगर में इस तरह की व्यवस्था देखने को नहीं मिलती। तो ये तो हमने आपको सामान्य विशेषताएं, कॉमन फीचर जो ज़्यादातर नगरों में लागू होती हैं वो हमने बताया, और फिर कुछ महत्वपूर्ण नगरों में कुछ अलग विशेषता मिलती है तो उसकी भी हम चर्चा करेंगे।
अब नगर नियोजन के बाद अगर आप देखें तो हम कुछ महत्वपूर्ण नगरों और वहाँ से प्राप्त वस्तुओं के बारे में चर्चा करेंगे। शुरुआत हम करेंगे हड़प्पा से। अब हड़प्पा की भौगोलिक स्थिति तो हम बता ही चुके हैं। अब हड़प्पा नगर के बारे में अगर देखें तो ये पूरा हड़प्पा नगर था और हमने बताया कि ये दो खंडों में विभक्त था। ये पश्चिम वाले क्षेत्र में दुर्ग क्षेत्र था और पूरब वाले क्षेत्र को ये निचला नगर कहा जाता था। तो ये पूरा नगर दो खंडों में विभक्त था। अब ये जो दुर्ग क्षेत्र था ऊंचाई पे बसा हुआ था और इसके इस क्षेत्र को बहुत ऊंची दीवार से, मोटी दीवार से घेर दिया गया, आने जाने के लिए गेट लगा दिया गया। तो इस तरह से ये दुर्ग क्षेत्र और ये निचला नगर, दुर्ग क्षेत्र ऊंची रक्षा प्राचीर से घेरा गया था। अब इन क्षेत्रों का जब उत्खनन हुआ तो दुर्ग क्षेत्र से दुर्भाग्य से कोई महत्वपूर्ण इमारत के अवशेष, सार्वजनिक इमारत के अवशेष नहीं मिले। इसके पीछे कारण भी था कि इस सभ्यता के खोज से पहले ही आसपास के लोगों ने इस टीले को उत्खनन करके ईंट वगैरह निकाल ले गए, तो इसकी संरचना बिगड़ गई, तो यहाँ से कोई चीज़ नहीं मिलती। लेकिन दुर्ग क्षेत्र के उत्तर से एक और टीला प्राप्त हुआ है, विद्वानों ने इसे एफ टीला का नाम दिया है, तो ये एफ टीला है। और यहाँ का जब उत्खनन हुआ तो यहाँ से चार महत्वपूर्ण चीज़ें प्राप्त हुई हैं। एफ टीला से मिलने वाली चार महत्वपूर्ण चीज़ों में अगर देखा जाए तो यहाँ से मजदूरों के रहने के लिए, मजदूरों के लिए बैरकें प्राप्त होती हैं, बैरक। तो दो कमरों वाले पंद्रह बैरक के प्रमाण यहाँ से मिलते हैं जहाँ मजदूर रहते थे। तो प्रश्न आता भी है कि मजदूरों के रहने का बैरक कहाँ से मिलता है, तो हड़प्पा से, हड़प्पा के इस वाले क्षेत्र से। दूसरी चीज़ अगर देखा जाए तो इसी क्षेत्र से पकी ईंटों से निर्मित अठारह वृत्ताकार चबूतरे प्राप्त होते हैं। ये अठारह पकी ईंटों से निर्मित हैं, वृत्ताकार चबूतरे हैं और इन प्रत्येक चबूतरे के बीच से एक गड्ढा मिलता है और बहुत सारे गड्ढों से जले हुए गेहूं और जौ के साक्ष्य मिले हैं। हाँ, तो यहाँ से जौ गेहूं इन गड्ढों से मिलते हैं, इनको भी ध्यान में रखेंगे। तीसरी चीज़, यहाँ से सोलह भट्टियाँ मिली हैं और इनमें कंडे कोयले की राख मिलती है, अगल बगल तांबे की बनी वस्तुएं। विद्वानों ने को मानना है कि ये तांबा गलाने का कारखाना था, तांबे की वस्तुएं यहाँ निर्मित होती थी। चौथी चीज़ यहाँ से जो प्राप्त होती है वो है खंडों में अन्नागार।
अन्नागार, अनाज भंडारण का भवन, ग्रेनरी, ठीक है। तो ये बारह खंडों में अलग-अलग बारह खंड मिलते हैं इस क्षेत्र से और यहाँ अनाज का भंडारण किया जाता था। तो ये तो एफ टीला से ये चार महत्वपूर्ण चीज़ें, बाकी हड़प्पा से जो चीज़ें मिलती हैं वो सब निचले नगर से प्राप्त होती हैं। अब निचले नगर से प्राप्त वस्तुओं में अगर देखा जाए तो यहाँ से सोने से का बना हुआ एक सुंदर हार मिलता है, नेकलेस मिलता है, या बहुत सुंदर आभूषण यहीं से मिला सोने का हार, तो इसे ध्यान में रखना है। यहाँ से आप देखेंगे कि एक प्रसाधन पात्र प्राप्त हुआ है। प्रसाधन पात्र से तात्पर्य वैनिटी बॉक्स से है, जहाँ सौंदर्य सामग्री रखा जाता था। इसका मतलब है कि ये सौंदर्य सामग्री का भी प्रयोग करते थे। यहाँ से काजल की डिबिया भी प्राप्त हुई है, काजल लगाने की सलाई भी मिलती है, सफ़ेद पाउडर के प्रमाण मिलते हैं। तो देखिए ये चीज़ें भी यहाँ से प्राप्त होती हैं। इसके अतिरिक्त अगर देखा जाए तो यहाँ से तांबे का बना एक पैमाना, स्केल नापने के लिए तांबे का पैमाना भी प्राप्त होता है। यहीं से गधे की हड्डी प्राप्त होती है, तो गधे का भी प्रमाण मिलता है यहाँ से। तरबूज के बीज मिलते हैं यहीं से। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो हड़प्पा से अन्य कई महत्वपूर्ण चीज़ें ये प्राप्त हो जाती हैं। तो हड़प्पा नगर कैसे बसा था, एक तो ये जान गए। दूसरी चीज़ अगर आप देखें तो ये भी पता हो गया कि दुर्ग क्षेत्र से कोई भी चीज़ नहीं मिलती है। दुर्ग क्षेत्र से बाहर एफ टीला है, उससे ये चार चीज़ें मिलती हैं जो आपको ध्यान में रखना है। और फिर आप देखेंगे कि निचले नगर से कई महत्वपूर्ण चीज़ें प्राप्त हो जाती हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये हड़प्पा का स्वरूप है, हड़प्पा नगर कैसे था, हड़प्पा से क्या वस्तुएं प्राप्त होती हैं। दूसरा महत्वपूर्ण नगर मोहनजोदड़ो। अब मोहनजोदड़ो नगर बिल्कुल हड़प्पा की योजना में ही बसाया गया था। ये पश्चिम में है, दुर्ग क्षेत्र है, ये पूरब का है, निचला नगर, बिल्कुल वही योजना है। फिर दुर्ग क्षेत्र ऊंची रक्षा प्राचीर से घिरा हुआ था। लेकिन जहां हड़प्पा के दुर्ग क्षेत्र से कोई चीज़ नहीं मिलती, वहीं मोहनजोदड़ो के दुर्ग क्षेत्र से कई महत्वपूर्ण चीज़ें प्राप्त होती हैं। पहली चीज़ तो यह है कि इस दुर्ग क्षेत्र से एक कुषाणकालीन स्तूप का प्रमाण मिलता है। यहाँ ये ध्यान रखना है कि यह हड़प्पा काल का स्तूप नहीं है, सीधा सीधा लिखा है कि ये ऐतिहासिक काल का है, मौर्योत्तर काल का है, कुषाणों के समय का स्तूप इसी क्षेत्र से मिला है। ये सैंधव काल का नहीं है, लेकिन मोहनजोदड़ो के दुर्ग क्षेत्र से मिला। अब दुर्ग क्षेत्र से अन्य चीज़ों में अगर देखा जाए तो यहीं से विस्ना विशाल स्नानागार, बहुत सुंदर, ये याद रखना है, विशाल स्नानागार दुर्ग क्षेत्र से प्राप्त होता है। पूरा स्नानागार पकी ईंटों से बना हुआ था। जलरोधक बनाने के लिए बिटुमिन का लेप लगाया गया था। उत्तर और दक्षिण दिशा में सीढ़ियां बनाई गई थी जिससे कि आप तल तक पहुंच सकते हैं। हाँ, तो ये सिंधु सभ्यता की सबसे सुंदर रचना मानी जाती है विशाल स्नानागार। इसका उपयोग प्रायः धार्मिक अनुष्ठानों के लिए किया जाता रहा होगा। फिर आप देखेंगे कि यहीं से विशाल अन्नागार, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा अन्नागार मोहनजोदड़ो से प्राप्त होता है और 27 खंडों में ये विभक्त। इसके बाद फिर आप देखेंगे कि यहाँ से एक विशाल इमारत जिसे विद्वानों ने पुरोहित आवास की संज्ञा दी है और फिर एक सभा भवन प्राप्त हुआ है। ये स्तंभों पर आधारित पक्की ईंटों से निर्मित स्तंभों पर आधारित वर्गाकार इमारत है। कुछ विद्वान इसे बाजार हाल की भी संज्ञा देते हैं। ये सारी इमारतें पक्की ईंटों से निर्मित है, सारी इमारतें दुर्ग क्षेत्र से प्राप्त होती हैं। तो निश्चित रूप से मोहनजोदड़ो से बहुत विशाल सुंदर इमारतें के प्रमाण प्राप्त होते हैं। अब आप देखेंगे कि निचले नगर से भी कई महत्वपूर्ण चीज़ें मिलती हैं। निचले नगर से एक प्रमुख चौराहा प्राप्त होता है जहां दो सड़कें एक दूसरे को काटती हैं। इस चौराहे को विद्वानों ने ऑक्सफोर्ड सर्कस की संज्ञा दी है। ठीक है, एक विशाल चौराहा ऑक्सफोर्ड सर्कस का संबंध कहाँ से है? मोहनजोदड़ो से। दूसरी चीज, निचले नगर से 16 कमरों वाला, एक लाइन में 16 कमरों वाला मकान मिला है। कुछ विद्वान इसे होटल की संज्ञा देते हैं, कुछ सराय कहते हैं, कुछ पुलिस स्टेशन कहते हैं, लेकिन ये मोहनजोदड़ो के निचले नगर से मिलता है। मोहनजोदड़ो के निचले नगर से एक गली से बड़ी संख्या में अस्त व्यस्त अवस्था में कंकाल मिलते हैं और विद्वानों ने उस गली का नाम रख दिया मृतकों की गली। तो मृतकों की गली का संबंध भी मोहनजोदड़ो से है। फिर आप देखेंगे कि मोहनजोदड़ो से एक सीप का बना पैमाना भी प्राप्त होता है। यहाँ एक चांदी की डिब्बी के अंदर से लाल कपड़े का साक्ष्य मिला है।
पूरे हड़प्पा सभ्यता में कपड़े का साक्ष्य अगर देखा जाए तो वो केवल मोहनजोदड़ो से मिलता है। एक चांदी की डिब्बी के अंदर से लाल रंग का कपड़ा प्राप्त होता है, इसे भी आपको ध्यान में रखना है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ अगर यहाँ से देखें तो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि मोहनजोदड़ो से कांसे से निर्मित एक नर्तकी की मूर्ति, जो हड़प्पा सभ्यता की सबसे सुंदर मूर्ति मानी गई है, कांसे से निर्मित है। नृत्यरत मुद्रा में नारी की मूर्ति यानी नर्तकी की मूर्ति है, इसे विशेष रूप से ध्यान में रखना है। इसी तरह पत्थर से निर्मित एक योगी की भी मूर्ति यहीं से प्राप्त होती है। इस पे भी प्रश्न बनता है कि योगी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त होती है, वो भी ध्यान में रखना है। यहाँ से अगर देखा जाए तो पूरा का पूरा हाथी का एक कपाल यानी खोपड़ी प्राप्त होती है। तो हाथी के कपाल का प्रमाण कहाँ से मिलता है, वो भी मोहनजोदड़ो से प्राप्त होता है। तो मोहनजोदड़ो से जो दुर्ग क्षेत्र से तो बहुत सार्वजनिक बड़ी बड़ी इमारतों को हमने प्रमाण बताया, लेकिन उनके अतिरिक्त अगर देखा जाए तो यहाँ से बहुत सारी वस्तुओं के प्रमाण मिलते हैं जिन्हें आपको ध्यान में रखना है। इनसे भी प्रश्न आपको मिलेंगे। प्रश्न कौन-कौन से आ चुके हैं वो नेक्स्ट लेक्चर में ज़रूर हम सारे चर्चा करेंगे। तो आज हम हड़प्पा सभ्यता के इन दो नगरों के से प्राप्त वस्तुओं के बारे में बताए हैं, लेकिन अगले लेक्चर में जो शेष नगर हैं वहाँ की बनावट, वहाँ से प्राप्त वस्तुएं, हाँ, फिर कौन-कौन से प्रश्न पूछे जा चुके हैं, सब का डिस्कशन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आज यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद।